Hello friends, welcome to my channel. हम देखते हैं गोल्ड क्या रिस्पॉन्ड करने वाला है इस वीक में। एक ज़बरदस्त डाउन मूव रहा है और ओवरऑल इसने नेगेटिव सेंटीमेंट फर्दर बनाए हैं। तो इस वीक में जैसा सेंटीमेंट रहेगा आपको डिटेल में यही प्लेटफॉर्म पे मिलेगी। आप यहाँ पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैंने ऑलरेडी आपके लिए सिल्वर मिनी माइक्रो की वीडियो ऑलरेडी पोस्ट कर रखी है। आप देखिए, सीखिए और लर्न करते रहिए। साथ में आपको यहाँ पे लर्निंग कंटेंट के विषय में डिफरेंट टाइप के प्लेटफॉर्म पे अगर आपको देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके एक बार चेकआउट कर सकते हैं। आप अगर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करना है, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैं अपने व्यूज़ को पोस्ट करता रहता हूँ। जो भी कंटेंट यहाँ आपको दिए हैं सिर्फ लर्निंग पर्पज के लिए दिए जाते हैं, तो ट्रेडिंग से पहले एक बार अपने रिस्क को मैनेज करके ही प्लान करिए। अब फ्रेंड्स, यहाँ पे जब मैं आपके लिए लास्ट वीक की एनालिसिस कर रहा था, वहाँ मैंने आपको ये जोन दिया था कि मार्केट एक नेगेटिव जोन में एंट्री किया है। अगर ऊपर जाता भी है तो इसके लिए लगातार जोन में नेगेटिव सेंटीमेंट बने रहेंगे। तो अल्टीमेटली जैसा फॉर्मेशन इसने यहाँ पे किया था, पॉजिटिव फॉर्मेशन था ऊपर जाने के लिए, लगभग सिमिलर टाइप का फॉर्मेशन यहाँ पे हो चुका है। अब इसका फॉलोअप आना चाहिए। अगर फ्रेंड्स फॉलोअप आता है तो आपको ये 1918 डॉलर होते हुए 1900 डॉलर तक का रेंज आपको नेक्स्ट देखने वाला है। एक वीक में मार्केट ने लगभग 3% का करेक्शन दिया है कॉमेक्स ने। तो कॉमेक्स में जितना ज़बरदस्त फॉल होता है, इसके कंपैरिजन में एमसीएक्स में थोड़ा कम हुआ है, लेकिन रास्ता एक ही फॉलो करता है। अगर ये आगे चलेगा तो इसके पीछे एमसीएक्स भी चलेगा। ग्लोबल मार्केट है, इसकी ट्रेडिंग ज़्यादा टाइम फ्रेम में होती है और उसकी जो ट्रेडिंग होती है 11 बजे बंद हो जाती है, लेकिन ये कंटिन्यू चलता रहता है, बीच में थोड़ा ब्रेक होता है। तो इस कारण से यहाँ से सेंटीमेंट ग्लोबलाइजेशन को पूरा इंपैक्ट करते हुए, क्योंकि अमेरिकन मार्केट में ट्रेड करता है तो इंडियन मार्केट में इंपैक्ट पड़ता है। तो इसको भी आप एक बार फॉलो कर सकते हैं अगर आपको गोल्ड में ट्रेड करना है कि अमेरिकन मार्केट में कॉमेक्स कैसे परफॉर्म कर रहा है। अब फ्रेंड्स, यहाँ हमने जब अभी तक देखा, अगर इसको आप देखने की कोशिश करें तो लगातार 1918 डॉलर फिर 1900 डॉलर यहाँ पे देखने की कोशिश करेगा। अगर मार्केट ऊपर जाने की भी कोशिश करता है तो सबसे पहले इसको 1950 डॉलर को ब्रेक करना पड़ेगा, फिर 1980 डॉलर, इसी बीच में मार्केट ट्रेवल करना चाहिए। फिलहाल के लिए मार्केट के लिए थोड़ा नेगेटिव सेंटीमेंट बना है तो हम थोड़ा नेगेटिव में ही जाने की कोशिश करेंगे। अब इसके बाद में एक सेंटीमेंट अगर हम और देखते हैं जो कि इसका है आवरली के बाद में हम इसको डेली टाइम फ्रेम में पहले देख लेते हैं। डेली टाइम फ्रेम में अगर फ्रेंड देखते हैं तो प्राइस पैटर्न को समझने की कोशिश करें तो मार्केट बहुत अच्छे से रिएक्ट करता हुआ धीरे धीरे करते हुए नीचे पहुंच रहा है। तो हमें जस्ट ट्रेंड को फॉलो करना है, क्योंकि आप देख रहे हैं किसी भी कैंडल ने हायर हाई नहीं किया। नेक्स्ट इसकी बाइंग की अपॉर्चुनिटी गोल्ड में तभी आएगी जब ये प्रीवियस कैंडल के ऊपर जाकर क्लोजिंग करने लगे। ये रहा अभी का कॉमेक्स का रेंज। कॉमेक्स फर्दर अभी नेगेटिव बना है, नेगेटिव सेंटीमेंट बना के चल रहा है। अब हम देख लेते हैं कि एमसीएक्स में क्या सेंटीमेंट्स है। एमसीएक्स को अगर देखते हैं तो सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा वीकली टाइम फ्रेम में, क्योंकि दोनों को हम कंपेयर कर रहे हैं। वीकली टाइम फ्रेम में अगर फ्रेंड्स आप देखते हैं तो वहां हमने देखा था लगभग 3% का करेक्शन, लेकिन उसके कंपैरिजन में यहाँ पे लगभग 2% का करेक्शन फेज आया है और फर्दर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन में बना हुआ है। वो सपोर्ट जोन में है ऑलरेडी, लेकिन उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जोन में यहाँ पे बना हुआ है।
तो अभी यहाँ पे फर्दर मार्केट के लिए स्पेस बचा हुआ है 59,000 तक आने के लिए, इसके बीच में ट्रेवल करना चाहिए। करेक्शन फेज थोड़ा नेगेटिव सेंटीमेंट में बनाता हुआ दिख रहा है। अगर इस दोनों पैटर्न को अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो एक नेगेटिव इंगल्फ टाइप का पैटर्न बनना है, जिसको हम इवनिंग स्टार भी बोल सकते हैं, और इसने बहुत अच्छे मूव को डाउन साइड में कन्वर्ट किया है। अब इसके लिए नेक्स्ट लेवल मार्केट के लिए 59,600 पॉइंट की रेंज है। 600 से 700 पॉइंट अगर ये रोक लेता है तो वेल एंड गुड है, नहीं तो फिर मार्केट के थोड़ा वीकनेस ज़्यादा हो जाएगी और ये 58,500 का भी रेंज आपको देखने को मिल सकता है। ये रहा हमारा एमसीएक्स का जो गोल्ड है उसका रेंज है वीकली टाइम फ्रेम में। अब हम इसके बाद देख लेते हैं daily time frame. Daily time frame में फ्रेंड्स हमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी के लिए नो डाउट जाना होता है, लेकिन कुछ तो हमें मिलना चाहिए जिसके कारण हमें जाना पड़े। तो वहाँ अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो एक भी कैंडल ऐसी नहीं बनी जो हमें एंट्री करने के लिए बोल रही हो कि आप एंट्री कर लीजिए। यहाँ जो हमने लास्ट वीक देखा था उसके बाद में लगातार मार्केट लोअर लो का फॉर्मेशन करता हुआ लगातार नीचे बनता हुआ आ रहा है। तो हमें कभी भी मार्केट के अगेंस्ट में नहीं जाता, क्योंकि हम एज ए ट्रेडर काम कर रहे हैं। और इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू के लिए मैंने आपको बताया था कि मार्केट यहाँ डिसाइड करने दीजिए ऊपर या फिर नीचे। जब भी छोटी डॉजी टाइप की कैंडल टॉप पे बनती है तो बहुत क्रूशियल फेज होता है मार्केट को डिसाइड करने के लिए, तो आपको उसको देखना होगा। तो जैसा फॉर्मेशन अगर यहाँ पे हम देख रहे हैं तो ये लगभग सिमिलर टाइप का पैटर्न बनाते हुए कोशिश कर रहा है। अगर यहाँ पे आता है तो ये रेंज इसके रोकने की काम करेगी, उसके बाद ही फर्दर रिएक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर आप ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं डाउन ट्रेंड में तो, या फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी के लिए वेट कर रहे हैं तो एटलीस्ट 59,000 तक आपको एक बार देखना चाहिए गोल्ड मिनी को। सिमिलर टाइप का पैटर्न आपको गोल्ड में भी दिखाई पड़ेगा और इसके जो छोटे लॉट साइज है उसमें भी आपको देख सकते हैं, जिसमें भी आपकी ट्रेडिंग बेटर में आपको समझ में आता हो, क्योंकि ये लगातार अगर नीचे चल रहा है मार्केट तो सारे सेगमेंट डाउन साइड ही चलेंगे। और ये सारा सिल्वर जो भी आप ट्रेड करते हैं, जो भी सेंटीमेंट रहता है वो सारे ग्लोबल सिचुएशन है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, इस वजह से आपको सारे फैक्टर्स को मेजर करते हुए चलना पड़ेगा। जैसे आप लोगों का कई बार रहता है कि क्या फॉलो करें, तो आप एक बार अमेरिकन मार्केट को फॉलो करते हुए इंडियन मार्केट को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy trading and happy Diwali.